नमस्कार, मैं हूं अमित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको इस महीने कौन से फ़ोन नहीं खरीदने चाहिए। जी हाँ दोस्तों, वैसे हम आपको बताते हैं कि किस प्राइस सेगमेंट में आपको कौन सा फ़ोन परचेस करना चाहिए, लेकिन दोस्तों इसके अलावा भी ऐसे काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं मार्केट में जो कि वैल्यू फॉर मनी नहीं है या फिर उनकी जगह कुछ नए ऑप्शन अवेलेबल हो चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में इनकी बात बात करेंगे जिनका प्राइस होने वाला है दोस्तों लगभग ग्यारह बारह हज़ार रुपये से लेकर तीस बत्तीस हज़ार रुपये तक का। वैसे मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि इन फ़ोन्स की जगह आपको कौन सा फ़ोन परचेस करना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपका बजट लगभग दस हज़ार से लेकर तीस बत्तीस हज़ार रुपये तक का है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, इसीलिए बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं लगभग पंद्रह हज़ार रुपये के प्राइस सेगमेंट से, और वहाँ पे मैं सबसे पहले बात करने वाला हूँ दोस्तों मोटोरोला की। मोटोरोला दोस्तों हम जानते हैं कि काफ़ी अच्छे फ़ोन्स हमको अभी दे रहा है, काफ़ी वैल्यू फॉर मनी फ़ोन आपको मिल जाते हैं लगभग दस हज़ार से लेकर बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। लेकिन दोस्तों दो ऐसे फ़ोन मुझे देखने को मिल रहे हैं जो कि मुझे लगता है कि आपको परचेज नहीं करना चाहिए, वो है मोटो जी सेवेंटी टू और मोटो जी सेवेंटी थ्री। अब मोटो जी सेवेंटी टू की बात कर रहे हैं दोस्तों तो ये एक फोर जी फ़ोन है, लगभग पंद्रह सोलह हज़ार रुपये का प्राइस है दोस्तों इस फ़ोन का, और इस प्राइस में फोर जी फ़ोन तो आपको बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, फिर चाहे आपको उसमें कितने ही अच्छे स्पेसिफिकेशन क्यों ना देखने को मिल जाए। वैसे इस फ़ोन में अच्छे स्पेसिफिकेशन भी नहीं है दोस्तों, मीडियाटेक का हीलियो जी नाइनटी नाइन चिपसेट आपको देखने को मिलता है, कैमरा वन जीरो एट मेगापिक्सल का है जो कि ठीक ठाक सही परफॉर्म करता है। तो इस फोन में ऐसा कुछ भी खास नहीं है दोस्तों जिसके लिए आपको पंद्रह सोलह हज़ार रुपये पे करने पड़े। इनफैक्ट पंद्रह सोलह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आपको बहुत अच्छे फोन देखने को मिल जाते हैं। मोटोरोला के बारे में ही आपको बता दूं दोस्तों, Moto G sixty two five G available है जो कि इससे कम प्राइस का है, लगभग साढ़े चौदह पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में आपको मिल जाता है। और वहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट के साथ में एक फाइव जी फोन देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट वहाँ पे आपको डिस्प्ले भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश देखने को मिलेगा, एक आईपीएस पैनल है और फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है। उस फोन को हमने अच्छे से टेस्ट भी किया है दोस्तों, तो हाँ आप जी सेवेंटी टू की जगह दोस्तों मोटो का जी सिक्सटी टू ले सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरा फ़ोन है दोस्तों वो मोटो का जी सेवेंटी थ्री है, ये एक फाइव जी फ़ोन है, लगभग सत्रह साढ़े सत्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में अवेलेबल है दोस्तों। लेकिन इस प्राइस में भी ये वैल्यू फॉर मनी नहीं है दोस्तों, क्योंकि आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी नाइन थर्टी चिपसेट देखने को मिल रहा है। अब ये नाइन ट्वेंटी का सक्सेसर नहीं है दोस्तों, बल्कि आप इसे कंपेयर कर सकते हैं स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव से। जी हाँ, नंबर पर मत जाइएगा दोस्तों, डायमेंसिटी नाइन ट्वेंटी बेटर चिपसेट है, बेटर परफॉर्मेंस हमको यहाँ पे देखने को मिलता है। और इसी प्राइस रेंज में दोस्तों मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन ट्वेंटी चिपसेट के साथ में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इनफैक्ट वहाँ पे आपको सुपर एमोलेड पैनल भी देखने को मिल जाता है जो कि जी सेवेंटी थ्री में अवेलेबल नहीं है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर यूआई एक्सपीरियंस भी थोड़ा सा आपको ख़राब देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें आपको कुछ ब्लोटवेयर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि हम उम्मीद नहीं करते हैं बिल्कुल भी मोटोरोला से। जी हाँ, मोटोरोला के पहले फ़ोन्स में आपको बिल्कुल भी एड्स वगैरह ब्लोटवेयर्स वगैरह देखने को नहीं मिलते थे, लेकिन जो लेटेस्ट फ़ोन है वहाँ पर हमें ये देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, पाँच हज़ार एमएच का बैटरी, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, यही चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो आपको यह फ़ोन नहीं खरीदना चाहिए। लेकिन हाँ, अगर आप मोटोरोला का फ़ोन ही लेना चाहते हैं इससे थोड़ा सा बेटर, तो लगभग उन्नीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में हमें मोटो जी एटी टू देखने को मिल जाता है दोस्तों। स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट के साथ में दोस्तों यहाँ पर आपको एक पी ओलेड पैनल भी देखने को मिलेगा, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी दिया गया है।
इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे कैमरा की, तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर यहाँ पे भी है और ये आपको ओ I S के सपोर्ट के साथ में भी देखने को मिल जाता है। इसको भी दोस्तों हमने काफ़ी अच्छे से यूज़ किया है, तो इस फ़ोन का परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है। तो जी सेवेंटी थ्री ना लेकर दोस्तों मोटो जी एटी टू की तरफ जाइए, ये मुझे लगता है कि आपके लिए बेहतर डिसीजन होगा। वैसे दोस्तों अगर आप इन प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो इनको हमने टैग कर दिया है यूट्यूब के व्यू प्रोडक्ट में, वहाँ पे जाके आप इनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकते हैं। इनफैक्ट आप वहाँ से बाय भी कर सकते हैं। और हाँ, जिनके लिंक आपको व्यू प्रोडक्ट में नहीं मिलते हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों सैमसंग की तरफ। तो लगभग इसी प्राइस में आपको सैमसंग का गैलेक्सी एम थर्टी थ्री मिल रहा है, लगभग सोलह सत्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। लेकिन अब आपको ये फ़ोन नहीं खरीदना चाहिए। जी हाँ, पहले हमने आपको ये बहुत बार रिकमेंड किया है पंद्रह सोलह हज़ार रुपये की प्राइस में, लेकिन दोस्तों इस प्राइस में ऑलरेडी सैमसंग ने एक नया फ़ोन लॉन्च कर दिया है जो कि इससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सैमसंग गैलेक्सी ए फोर्टीन की। दोस्तों वहाँ पे आपको चिपसेट भी बेटर देखने को मिलेगा, वहाँ पे आपको डिज़ाइन भी बेटर देखने को मिलेगा, वहाँ पे जो कैमरा है वो भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और जो बाकी सारी चीज़ें हैं वो तो लगभग सेम ही होने वाली हैं दोस्तों। प्राइसिंग लगभग सेम है, पंद्रह सोलह हज़ार रुपये के आसपास आपको दोनों ही फ़ोन देखने को मिल जाएंगे। तो क्यों ना दोस्तों हम लेटेस्ट फ़ोन लें और पुराने फ़ोन के चक्कर में हम क्यों पड़े। वैसे हाँ, अगर एम थर्टी थ्री का प्राइसिंग आपको किसी सेल में लगभग बारह साढ़े बारह हज़ार में मिल जाता है तो फिर आप इसे ले सकते हैं, लेकिन सोलह साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में इस फ़ोन को आप नहीं लेना चाहिए, ये मैं आपको कह सकता हूँ। अब दोस्तों लगभग पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में कुछ और 5G phones भी अवेलेबल हैं, लेकिन अब मुझे लगता है कि वो वैल्यू फॉर मनी नहीं है। जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ सबसे पहले Realme nine आई 5G की, लगभग पंद्रह हज़ार रुपये का प्राइस है दोस्तों इस फ़ोन का अभी भी, जबकि यह फ़ोन काफ़ी समय पहले हमें लगभग बारह साढ़े बारह हज़ार रुपये की प्राइस में मिल रहा था। तो फ़ोन ठीक है दोस्तों, डायमेंसिटी एट वन जीरो चिपसेट के साथ में आपको देखने को मिलता है। फ़ोन का डिज़ाइन अच्छा है, यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी भी आपको अच्छा देखने को मिल जाता है, कैमरा भी अच्छा है, लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये के हिसाब से दोस्तों ये काफ़ी ओवर प्राइस लग रहा है। तो इस प्राइस में तो आपको बिल्कुल नहीं खरीदना चाहिए, लेकिन हाँ सेल में आपको ये बारह साढ़े बारह हज़ार रुपये की प्राइस में मिल जाता है, तो फिर डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। वैसे डायमेंसिटी एट वन जीरो चिपसेट के साथ में दोस्तों अगर आपको कोई फ़ोन चाहिए कम प्राइस में तो यहाँ पे आपको इन्फिनिक्स का हॉट ट्वेंटी फाइव जी सजेस्ट कर सकता हूँ। हालांकि वहाँ पे you I experience बहुत अच्छा नहीं होता है, लेकिन प्राइस के हिसाब से दोस्तों ठीक है, लगभग ग्यारह हज़ार रुपये की प्राइस में आपको मिल जाता है और सेल में तो ये हमें दस हज़ार रुपये की प्राइस में मिल रहा था। तो अगर आपको डायमेंसिटी एट वन जीरो चिपसेट चाहिए 5G के साथ में और वो भी कम प्राइस में, तो फिर आप इन्फिनिक्स के हॉट ट्वेंटी फाइव जी की तरफ जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों Poco M four pro five G जो फ़ोन हमें लगभग बारह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में काफ़ी समय तक देखने को मिल रहा था और अब वो अवेलेबल है दोस्तों लगभग पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। जी नहीं दोस्तों, इस प्राइस में इस फ़ोन को कंसिडर नहीं करना चाहिए। वैसे भी अभी अब आपको पोको के फ़ोन बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि हम देख रहे हैं काफ़ी सारी कंप्लेन आ रही हैं, मदरबोर्ड इशूज़ आ रहे हैं, सर्विस से रिलेटेड काफ़ी सारे इशूज़ आ रहे हैं। तो वैसे भी हम आपको पोको के फ़ोन तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर रहे हैं। खाली एक ही फ़ोन अगर आप लेना चाहें तो पोको एक्स फाइव प्रो जो कि लगभग बीस इक्कीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं, लेकिन इसके अलावा तो कोई भी फ़ोन मैं आपको अभी सजेस्ट नहीं करूँगा कि पोको की तरफ आपको जाना चाहिए। अगर यह फ़ोन भी बारह साढ़े बारह हज़ार रुपये की प्राइस में मिले तो फिर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं। बाकी पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस के हिसाब से दोस्तों ये बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है, तो हाँ इस फ़ोन को भी आपको नहीं लेना चाहिए। चलिए दोस्तों थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस फ़ोन की। जी हाँ, OnePlus Nord C three lite की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों।
कुछ भी नहीं है दोस्तों इस फ़ोन में, कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके लिए आपको बीस हज़ार रुपये पे करने पड़े इस फ़ोन के लिए। सबसे पहले तो दोस्तों इस फ़ोन का hands on feel, hands on grip बहुत अच्छा नहीं है, बहुत ही चीप सा फ़ोन लगता है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है कि ये वन प्लस का फ़ोन है। जी हाँ, मैं सच कह रहा हूँ, वैसे वन प्लस के स्टोर हर जगह अवेलेबल होते हैं, अगर आपको इस बात पे यकीन करना है तो वहाँ पे जाइए और इसको फील करके देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल भी आपको वन प्लस का फ़ोन नहीं लगेगा। इनफैक्ट इससे बेटर ऑप्शन तो दोस्तों Realme 10 Pro था, वहाँ पे अच्छा हैंड्स ऑन फील है, वहाँ पे अच्छा डिज़ाइन है। इनफैक्ट जो मटीरियल है दोस्तों वो भी आपको बेटर देखने को मिलेगा Realme 10 Pro में। फीचर्स वगैरह बिल्कुल सेम है, प्राइस आपको लगभग वैसा ही देखने को मिल रहा है, तो क्यों दोगे इसके बीस हज़ार रुपये दोस्तों, जबकि यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट ही देखने को मिल रहा है। यहाँ पे कैमरा भी बहुत अच्छा नहीं है, यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी भी आपको आईपीएस देखने को मिलता है, तो कुछ भी ऐसे खास स्पेसिफिकेशन यहाँ पर अवेलेबल नहीं है दोस्तों जिसके लिए बीस हज़ार रुपये दिए जाएँ। लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में या फिर इससे कम की प्राइसिंग में अब काफ़ी सारे अच्छे फ़ोन अवेलेबल हैं दोस्तों। सबसे पहले तो I Q Z seven five G की तरफ जाइए, लगभग अठारह साढ़े अठारह हज़ार रुपये की प्राइसिंग मिल जाता है। MediaTek Dimensity nine twenty chipset के साथ में super AMOLED panel, five G phone आपको मिल जाता है। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है, काफ़ी अच्छा हैंड्स ऑन ग्रिप है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों ऑलरेडी अवेलेबल हैं, तो इन फ़ोन की तरफ क्यों जाना है। हालांकि अगर आपको ब्रांड नेम चाहिए वन प्लस का तो फिर आप ले सकते हैं, लेकिन वैसा फील आपको देखने को नहीं मिलेगा इस फ़ोन में जैसे कि वन प्लस के दूसरे फ़ोन्स में अवेलेबल होता है। इसके अलावा भी दोस्तों हमें Realme G T Neo three T देखने को मिल रहा है लगभग बीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में। क्या कमाल का फ़ोन है स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी चिपसेट के साथ में, उसकी तरफ आप जा सकते हैं। लेकिन हाँ, इस फ़ोन को तो बीस हज़ार रुपये की प्राइस में बिल्कुल भी नहीं खरीदना चाहिए, मैं आपको ये कह सकता हूँ। इसके बाद दोस्तों सैमसंग का एक और डिवाइस आता है Samsung Galaxy M fifty three five G. थोड़ा सा पुराना फ़ोन ज़रूर हो चुका है, अभी भी मिल रहा है लगभग तेईस चौबीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, लेकिन इस प्राइसिंग में अभी आपको ये नहीं खरीदना चाहिए। हाँ, पहले हमने आपको इस प्राइस में ये फ़ोन रिकमेंड किए हैं, लेकिन दोस्तों अब काफ़ी सारे अच्छे ऑप्शन अवेलेबल हो गए हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे बात कर रहा हूँ I Q Neo six की, जो कि लगभग चौबीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में अवेलेबल है। स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी चिपसेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे रियलमी के ही टेन प्रो प्लस की, जो कि आपको एक कर्व डिस्प्ले के साथ में सुपर एमोलेड पैनल देता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश आपको यहाँ पे देता है। वहाँ पे जो परफॉर्मेंस है Dimensity one zero eight zero chipset के साथ में, वो भी आपको बेटर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों क्यों खर्च करने हैं ज़्यादा पैसे, वो भी कम स्पेसिफिकेशन के साथ में। तो अगर आपको सैमसंग का फ़ोन लेना है दोस्तों तो फिर मैं आपको एक फ़ोन सजेस्ट करूँगा आगे, जो कि लगभग तीस हज़ार रुपये की प्राइस में मिल रहा है, लेकिन तेईस चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइस में तो इस फ़ोन को नहीं लेना चाहिए। अगर इस फ़ोन का प्राइसिंग कभी सेल में आपको सत्रह अठारह हज़ार रुपये के आसपास में लेना तो फिर आप ले सकते हैं तेईस चौबीस हज़ार रुपये की प्राइस में। अभी तो दोस्तों ये हाईली ओवर प्राइस लग रहा है। इसके बाद है दोस्तों रेडमी का नोट ट्वेल्व प्रो प्लस, जो कि तीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग मिल रहा है। हालांकि सेल में हमने देखा था ये हमें छब्बीस साढ़े छब्बीस हज़ार रुपये की सत्ताईस हज़ार रुपये की प्राइसिंग मिल रहा था, लेकिन उस प्राइस में भी दोस्तों इस फोन को नहीं लेना चाहिए। जी हाँ, ऐसा कुछ नया नहीं है दोस्तों जहां पर आपको छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपये पे करने पड़े। वही आपको Dimensity one zero eight zero chipset देखने को मिल जाता है। अब ये चिपसेट तो हमें कम प्राइस में मिल जाता है। इनफैक्ट जो नोट ट्वेल्व प्रो है दोस्तों वो बेटर ऑप्शन है, वहाँ पर भी यही चिपसेट दिया गया है, जो कि अभी हमें करीब बीस इक्कीस हज़ार रुपये की प्राइस में मिल रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको बाईस हज़ार रुपये प्राइस में मिलेगा जब सेल नहीं होगा। तो क्यों खर्च करने हैं सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये जब वही चीज़ हमें लगभग इक्कीस बाईस हज़ार रुपये की प्राइस में देखने को मिल रही है। यहाँ पर कैमरे का डिफरेंस है, टू हंड्रेड मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर आपको मिल जाता है, थोड़ा सा बेटर कैमरा आप कह सकते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा वैल्यू नहीं है दोस्तों जिसके लिए पाँच छः सात हज़ार रुपये में ज़्यादा खर्च करने पड़े। तो अगर आपको कोई रेडमी का फ़ोन चाहिए तो नोट ट्वेल्व प्रो ले सकते हैं। नोट ट्वेल्व प्रो प्लस मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा इस प्राइस में लेने के लिए। और हाँ, अब अगर हम बात कर रहा हूँ लास्ट में दो और फ़ोन्स की, फिर से वो सैमसंग की तरफ से ही आ रहे हैं दोस्तों, क्योंकि सैमसंग हम जानते हैं कि काफ़ी ओवर प्राइस फ़ोन को लॉन्च करता है। अब मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों सैमसंग की ए थर्टी फोर और ए फिफ्टी फोर की। खैर इसका मैंने डिटेल में वीडियो ऑलरेडी कर दिया था दोस्तों, तो ज़्यादा बात तो नहीं करूँगा इन फ़ोन्स के लिए। लेकिन हाँ, मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो दे दिया था, रेड की वीडियो, जहाँ पे आपको हर एक चीज़ के बारे में बताया था कि ये फ़ोन ओवर प्राइस क्यों है और इनका प्राइसिंग एक्चुअल में क्या होना चाहिए था। जी हाँ, ए फिफ्टी फोर तो दोस्तों मुझे लगता है कि आठ नौ दस हज़ार रुपये से ओवर प्राइस है। हालांकि ए थर्टी फोर फिर भी ठीक है, कुछ चार पाँच हज़ार रुपये अगर और कम होता तो ये ठीक होता, लेकिन हाँ काफ़ी ओवर प्राइस फ़ोन है दोस्तों। अगर आपको सैमसंग का फ़ोन ही लेना है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप जाइए सैमसंग के S twenty one F E की तरफ, जो कि अभी हमें तीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग मिल रहा है और वो बहुत अच्छा ऑप्शन है दोस्तों इन दोनों ही फ़ोन्स के कंपैरिजन में। चाहे फिर आप डिज़ाइन की बात कर लीजिए, चाहे फिर आप डिस्प्ले की बात कर लीजिए, चाहे आप कैमरा की बात कर लीजिए, वहाँ पर आपको सैमसंग के प्रीमियम फीचर्स देखने मिलते हैं जैसे कि वायरलेस चार्जिंग और भी काफ़ी सारे ऑप्शन दोस्तों जो कि एस सीरीज़ में अवेलेबल होते हैं, ए सीरीज़ में नहीं होते हैं। तो हाँ, लगभग तीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में दोस्तों S twenty one F E काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। अगर हम कंपेयर कर रहे हैं ए थर्टी फोर से, अगर हम कंपेयर कर रहे हैं एम फिफ्टी थ्री से, अगर हम कंपेयर कर रहे हैं यहाँ पर ए फिफ्टी फोर से, तो ये फ़ोन दोस्तों ओवर प्राइस है, इनको नहीं लेना चाहिए। S twenty one F E आपको अच्छा ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस प्राइस रेंज में। थोड़ा सा पुराना फ़ोन जरूर हो चुका है, ये हम मानते हैं, लेकिन हाँ दोस्तों जब सही प्राइस में आपको सही स्पेसिफिकेशन देखने को मिल रही है तो फिर उसमें बुराई नहीं है। पुराने फ़ोन से कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है दोस्तों। तो हाँ, अगर आप चाहें तो तीस हज़ार की प्राइसिंग में S twenty one F E को ले सकते हैं, ये अच्छा ऑप्शन है बजाय ए थर्टी फोर और ए फिफ्टी फोर के। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस वीडियो से आपकी हेल्प होगी और आप अपने लिए एक बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। तो हाँ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।